हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल commerce guruji पर। और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो आपका क्लास ट्वेल्थ का economics का बोर्ड का एग्ज़ाम आने वाला है उसमें आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस या गारंटेड क्वेश्चंस या मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस जिसे कह सकते हैं, वो ध्यान से पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा ताकि उन लोगों तक भी हमारी बात पहुंचे। चलिए, हाँ जी, point number one, point number one आपको ये याद रखना है कि जो Cbse ने sample paper अपना इशू करा था इस साल, उस sample paper को एक बार अच्छे से पूरा पढ़कर प्लस उसके सॉल्यूशन करने हैं। सर अगर सॉल्यूशन में दिक्कत है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक वीडियो का लिंक दूंगा, वहां मैंने Cbse का ही sample paper को पूरा का पूरा सॉल्व या समझाया है। ठीक, तो ये तो हमारा स्टेप नंबर वन। अब आप लोग जैसे जैसे मैं आपको बताता जाऊं वैसे वैसे आप लोग अच्छे से समझते जाइएगा और नोट करते जाइएगा। ठीक, सबसे पहली बात, माइक्रो economics में आपको कुछ गुड्स के बारे में दे रखा है, final goods, intermediate goods, capital goods, then आपका प्रोड्यूसर गुड्स, स्टॉक फ्लो। ये कुछ पॉइंट ऐसे हैं, इनकी आपको डेफिनेशन अच्छे से मालूम होनी चाहिए। ये गुड्स कौन से कौन से होते हैं इनके बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए। पहले मैं सिर्फ आपको मैक्रो economics की ही बात करूंगा, फिर मैं बात करूंगा डेवलपमेंट की। ठीक, देन हमारा जो कैपिटल रिसीप्ट होता है और रेवेन्यू रिसीप्ट होता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है ये। इसके बाद जो आपका मनी सप्लाई है, मनी सप्लाई, आई होप आपने इतना नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। मनी सप्लाई के बाद कुछ आपको याद होगा जो आपका चैप्टर है बीओपी, बैलेंस ऑफ पेमेंट, वहां पर आपके दो अकाउंट हैं, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट।
कौन से ट्रांजैक्शन करंट अकाउंट में आते हैं, कौन से ट्रांजैक्शन कैपिटल अकाउंट में आते हैं और कौन से ट्रांजैक्शन करंट अकाउंट के डेबिट साइड में आते हैं, कौन से ट्रांजैक्शन करंट अकाउंट के क्रेडिट साइड में आते हैं, कौन से ट्रांजैक्शन कैपिटल अकाउंट के डेबिट साइड में आते हैं और कौन से ट्रांजैक्शन कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में आते हैं, ये आपको मालूम होना चाहिए। उसके बाद आपसे केस स्टडी पूछी जा सकती है। केस स्टडी का मतलब कि आपको कोई सिचुएशन दी जा सकती है, वो सिचुएशन करंट से भी हो सकता है, कोविड के ऊपर भी हो सकती है। वहाँ आपसे पूछा जा सकता है कि सरकार इसको सही करने के लिए जो हमारे पास दो पॉलिसी हैं, एक फिस्कल पॉलिसी होता है, एक मॉनेटरी पॉलिसी होता है, उनका कैसे इस्तेमाल करें ताकि ये ठीक हो जाए। ये आपको आना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट जो आपका गवर्नमेंट बजट वाला चैप्टर है, उस चैप्टर में से गवर्नमेंट बजट बनाने के ऑब्जेक्टिव, रिसेंटली अभी बजट पास हुआ है उसके बारे में शायद थोड़ी हाईलाइट पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। उसके बाद सेंट्रल बैंक यानी कि हमारी जो आरबीआई है उसके फंक्शंस, नेशनल इनकम में आपको तीन मेथड होते हैं, product method, income method, expenditure method. इनके बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इनके क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। देन आपका प्लीज साथ साथ नोट करते जाइएगा रियल जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी। उसके बाद जो आपके ये एमपीसी, एमपीएस के जो डेरिवेशन है, एपीसी, एपीएस के जो डेरिवेशन है, इनके जो छोटे-छोटे फॉर्मूले हैं, करेंसी नोट्स क्या होते हैं, कॉइन्स क्या होते हैं, है ना। What happen when APC greater than APS या एडी ग्रेटर देन एएस या एएस, है ना। इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर क्या होता है, है ना। एग्रीगेट डिमांड को अगर हम सोच रहे हैं, जैसे कि एक्स एंटे, आपको मालूम होगा आपकी economics में किसी चीज़ को प्लान करा जाता है तो उसे एक्स एंटे कहा जाता है और जो रियल होता है उसे एक्स पोस्ट कहा जाता है, है ना। उसके बाद आपका demand deposit, time deposit, foreign exchange में spot market, forward market, accommodating item, depreciation of currency, appreciation of currency, ये सारे पॉइंट जो हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपके मैक्रो economics के हिसाब से इम्पोर्टेंट हैं। इन सभी को याद से अच्छे से पढ़ लीजिएगा बेटा, ताकि आपका एक नंबर भी कहीं नहीं जाए, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं आपके डेवलपमेंट की, यानी कि आईईडी की, Indian economic development. Indian economic development में सबसे पहली बात तो आपका डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है भाई।
डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि इसमें स्यूज कैनल कब आया, फेमिनीज कब हुई, इन सब के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। छोटा मोटा डाटा पूछ लिया जाता है हमारा, लिखते जाइएगा, मैं बताता जाता हूँ आईडी में। कॉलोनियल एक्सप्लॉयटेशन जो हुआ था, किस सेक्टर को कैसे बर्बाद कर दिया था, उसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। नेशनल इनकम की जनगणना सबसे पहले किसने करी थी, क्या करी थी, प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। रीज़न और असर्शन के बारे में अच्छे से कमांड कर लेना। आपसे पूछा जा सकता है कि भाई ऐसा हुआ और इसका रीज़न ये था, क्या आपके हिसाब से सही है या नहीं। जो भी हमारे इंडिया, चाइना, पाकिस्तान यानी कि जो लास्ट वाला चैप्टर है उसमें इंडिया कब आज़ाद हुआ, इंडिया ने अपनी कौन सी पॉलिसी कब अपनाई, जीएलएफ यानी कि ग्रेट लीप फॉरवर्ड जो कैंपेन था वो कब आया था, क्यों इस्टेब्लिश किया गया था, इंडिया ने किस इकोनॉमी पर ध्यान दिया आज़ाद होते ही, पाकिस्तान ने किस इकोनॉमी पर ध्यान दिया, चाइना ने किस इकोनॉमी पर ध्यान दिया, वर्क फोर्स क्या होता है, लेबर फोर्स क्या होता है, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन कैसे होती है, कहाँ कहाँ खर्चा किया जाता है, रिजर्व बैंक कब आया, रीजनल रूरल बैंक कब आया, नाबार्ड कब आया, एग्रीकल्चर क्या होता है, एग्रीकल्चर एक्टिविटी क्या होती है, पिछले के मुकाबले आज की डेट में हमारी एक्टिविटी क्या है, एग्रेरियन रिफॉर्म्स क्या होते हैं, कोऑपरेटिव मार्केटिंग सोसाइटी क्या होती है। देन आपको एक डाटा ज़रूर दिया जा सकता है जहां पर आपको चाइना, इंडिया या किसी और डेट के बारे में कंपेयर किया जाएगा। आपको पूछ सकता है कि भाई आप हेल्थ मिनिस्टर हो, आपको हेल्थ एक्सपेंडिचर करना है, कैसे करोगे, मतलब ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन वाले चैप्टर का ही हिस्सा है। उसके बाद आपका seasonal unemployment, disguised unemployment, industrial unemployment, primary sector, tertiary sector, है ना। कॉलोनियल पीरियड में सेमी फ्यूडल इकोनॉमी क्यों थी, क्या होता था, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने से क्या होता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, लिमिटेशन क्या थी, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी हमें क्यों अडॉप्ट करनी पड़ी, है ना, पॉवर्टी के बारे में कौन-कौन सी सरकार ने योजना अपनाई है, रेलवे सर्विस इन इंडिया कब आया, फर्स्ट सेंसस कब हुआ, फर्स्ट ट्रेन कब चली, ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं आपके इस चैप्टर में। बाकी मैं अपने वीडियोस के थ्रू आपको और बता दूंगा कि और क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। अगर मुझे लगा कि इसके लिए मुझे दूसरा पार्ट लाना पड़ेगा तो मैं एक और पार्ट लेके आऊँगा। अभी फ़िलहाल के लिए आप लोग ये सारी चीज़ें अच्छे से कर लीजिएगा। Thank you so much, love you all, keep sharing, keep supporting. जय हिंद, जय भारत।